जय हिंद साथियों, आज हम आप लोग के लिए Current Affairs का ये चौथा क्लास लेकर आए हैं, यानी ये आपका करंट का प्रैक्टिस सेट नंबर क्या है, फोर है। यह प्रैक्टिस सेट नंबर फोर है। इसमें देखिए आपको लोग के डिमांड के अनुसार आपको हम बिहार का भी Current Affairs को शामिल किए हैं। आप लोग कमेंट करे थे कि सर बिहार का भी Current Affairs कुछ इसमें ऐड कीजिए, तो आज से आपको हम ऐड कर दिए हैं। इसमें आपका कम से कम पाँच से छः क्वेश्चन होगा जो आपका बिहार से रिलेटेड Current Affairs होंगे, और सभी क्वेश्चन आपका महत्वपूर्ण है। ये आपको मालूम होगा पहले से कि मैं आपको यानी जो महत्वपूर्ण प्रश्न आता है उसी को आपको हम हल करवाते हैं। और देखिए ये जो क्वेश्चन आपका है, ये सभी क्वेश्चन को मुझे ढूँढने में यानी उसको सर्च करने में, खोजने में समय लगता है, और जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण प्रश्न आता है उसी को हम आपको लेकर आते हैं, चाहे हमको अधिक समय लगे, लेकिन आपके लिए हम अच्छे क्वेश्चन लेकर ही आते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है कि हाल ही में बिहार का कौन सा जिला पहला सौ प्रतिशत डिजिटल बैंकिंग वाला जिला बन गया है? तो ये बना है जहानाबाद जिला। ऑप्शन नंबर क्या होगा? डी होगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसे आप याद रखेंगे। क्वेश्चन सेकेंड है, क्वेश्चन है कि बिहार राज्य का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहाँ बनाया जाएगा? तो ये पटना में बनाया जाएगा। ऑप्शन क्या होगा? फोर होगा, सॉरी ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन थर्ड है, क्वेश्चन थर्ड है कि किस राज्य ने, किस राज्य ने प्रधानमंत्री जन धन योजना, प्रधानमंत्री जन धन योजना का सौ परसेंट कवरेज हासिल किया है? तो ये किया है तेलंगाना सरकार ने। ऑप्शन नंबर क्या होगा? ए होगा। ऑप्शन नंबर ए होगा। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फोर्थ है, क्वेश्चन फोर्थ है कि सीमा सड़क संगठन यानी बी आर ओ ने किसे भारत का प्रथम गांव बनाया है? भारत का प्रथम गांव बनाया है तो ये है माना, उत्तराखंड का माना गांव। तो इसे अब भारत का प्रथम गांव कहा जाएगा, यानी उत्तराखंड के माना गांव को। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फाइव है, क्वेश्चन है किस राज्य में, किस राज्य में भारत की पहली वाटर मेट्रो सेवा का उद्घाटन किया है? तो देखिए भारत के केरल राज्य में, भारत के केरल राज्य में पहली वाटर मेट्रो का उद्घाटन किया गया है। ऑप्शन आपका ए होगा। अब देखिए आपको कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि यहाँ से आपका दो क्वेश्चन अभी आपका करंट में आता है। एक है कि भारत की पहली वाटर मेट्रो, तो देखिए वाटर मेट्रो है तो क्या होगा? केरल होगा। लेकिन जब आपको रहे कि अंडर वाटर मेट्रो, देखिए दोनों में अंतर है, अंडर वाटर मेट्रो रहे तब आपका हो जाएगा, यानी क्या होगा आपका कोलकाता हो जाएगा। ठीक है, कोलकाता हो जाएगा। तो याद रखिएगा जब क्वेश्चन रहे कि भारत की पहली वाटर मेट्रो तब क्या होगा?
केरल होगा। और जब क्वेश्चन रहे कि भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो कहाँ बना है, तब हो जाएगा आपका कोलकाता हो जाएगा। तो इस बार जो आपका BPSC का एग्जाम हुआ है शिक्षक भर्ती में, तो आपका ये क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो कहाँ, यानी कहाँ बना है, तो ये बना है कोलकाता में। और इसमें आपका ऑप्शन दिया ही नहीं था, इसलिए क्या था इसका आंसर, इसका आंसर ई था, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ, यहाँ पर आपको यानी आपको समझदारी से क्वेश्चन को हल करना था, क्योंकि आपका किसी भी ऑप्शन में आपका कोलकाता नहीं दिया था, ठीक है। और ये क्वेश्चन आपको हम यानी एग्जाम से पहले आपको हम करवा चुके थे। जो क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि भारत की पहली यानी अंडर वाटर मेट्रो कहाँ बना था, कोलकाता में, तो ये क्वेश्चन आपको एग्जाम से पहले करवाए थे और एग्जाम में आपका सीधे ये क्वेश्चन मेरे ही क्लास से आया था। तो जो भी क्वेश्चन आपका पाँच से छः क्वेश्चन पूछा था, सभी क्वेश्चन हम करवाए थे। आपको यदि भरोसा नहीं होता है तो आप पहले वाला वीडियो जाकर एक बार देख लीजिए, सभी क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सिक्स है। क्वेश्चन सिक्स है कि किस जिला को, किस जिला को वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत मखान उत्पादन, मखाना उत्पादन के लिए पीएम अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये क्या है, दरभंगा जिला को। ऑप्शन क्या होगा, बी होगा। देखिए यानी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट ये कहाँ लागू है, ये दरभंगा में लागू है, जिसके लिए पीएम अवार्ड से उसे सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सेवन है। क्वेश्चन है कि कहाँ हाल ही में उड़ने वाली छिपकली की नई प्रजाति मिली है? तो ये मिली आपका मिजोरम में, ऑप्शन बी होगा। क्वेश्चन आपका एट है। क्वेश्चन है कि भारत ने किस देश में सितवे, किस देश में सितवे बंदरगाह का संचालन शुरू किया है? ये क्या है, म्यांमार देश में, ऑप्शन सी होगा। ये भी आपका बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नाइन है। क्वेश्चन है किस देश ने रतन टाटा को अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया है? तो ये किया है ऑस्ट्रेलिया सरकार ने। ये भी आपका बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। ये शायद आपका BPSC एग्जाम में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था और किस शिफ्ट में पूछा गया था ये मुझे ध्यान नहीं है, लेकिन ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन टेन है। क्वेश्चन है कि किस टेनिस खिलाड़ी ने इटालियन ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो ये जीता आपका डेनिल मेमदेव ने, डेनिल मेमदेव ने, ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन अलेवन है। क्वेश्चन है किस राज्य सरकार ने हाल ही में राज्य के हर जिले में भूकंप क्लिनिक खोलने का फैसला किया है? तो ये किया है बिहार सरकार ने, ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन ट्वेल्व है। क्वेश्चन है कि भारत सरकार ने, भारत सरकार ने किस युद्धग्रस्त देश में फंसे हुए लगभग 500 भारतीयों का वापस लाने के लिए ऑपरेशन कावेरी शुरू किया है? तो ये सूडान यानी सूडान में फंसे हुए भारतीयों को लाने के लिए भारत सरकार ने ऑपरेशन कावेरी शुरू किया है।
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आपका तेरह है। क्वेश्चन है कि बिहार में किस वर्ष तक टीबी उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया है, यानी टीबी को समाप्त करने का लक्ष्य कब तक रखा गया है? तो याद रखिएगा ये 2025 तक लक्ष्य रखा है। तो ये भी आपका बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन चौदह है। क्वेश्चन चौदह है कि किस शहर में भारत का पहला three D printed post office खोला जाएगा? तो ये बेंगलोर में खोला जाएगा, ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट आपका आपका क्वेश्चन पंद्रह है। क्वेश्चन है जनवरी 2023 में बिहार के नए महाधिवक्ता महाधिवक्ता किसे नियुक्त किया गया है? तो याद रखिएगा पी के शाही को। याद रखिए कि बिहार के नए महा महाधिवक्ता किसे बनाया गया है? तो पी के शाही को बनाया गया है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सोलह है। क्वेश्चन है किस ट्रांसजेंडर को बिहार का पहला सॉरी बिहार राज्य का चुनाव स्टेट आइकॉन बनाया गया है? क्वेश्चन है किस ट्रांसजेंडर को बिहार राज्य चुनाव स्टेट आइकॉन बनाया है? तो ये बनाया है मोनिका दास को। ऑप्शन आपका ए होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सत्रह है। क्वेश्चन सत्रह है। क्वेश्चन कर रहा है कि ट्रांसजेंडर ट्रांसजेंडर समुदाय को किस राज्य सरकार ने ओबीसी का दर्जा दिया है? तो ये दिया है आपका मध्य प्रदेश सरकार ने। देखिए आपका ये भी क्वेश्चन आपका इस बार BPSC शिक्षक भर्ती में पूछा गया था और ये क्वेश्चन आपको हम एग्जाम से पहले करवाए हैं। ये भी क्वेश्चन आपका हम एग्जाम से पहले करवाए थे और ये भी क्वेश्चन आपका डायरेक्ट मेरे क्लास से आया है। ठीक है, आपको यदि देखना है तो आप पहले वाला वीडियो एक बार जरूर देख लीजिए, ये आपको मिल जाएंगे वहाँ पर। ठीक है, क्वेश्चन आपका अठारह है। क्वेश्चन कर रहा है कि रिपोर्ट के अनुसार देश में बाघों की संख्या बढ़कर कितनी हो गई है? तो अभी आपका वर्तमान में भारत में बाघों की संख्या इकतीस सौ सड़सठ हो गए हैं। ये आपका नवीनतम रिपोर्ट है। ठीक है, याद रखिएगा इकतीस सौ सड़सठ। नेक्स्ट है क्वेश्चन उन्नीस है। क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य का विधान परिषद देश का पहला डिजिटल सदन बन गया है? तो ये बना है बिहार का। ऑप्शन बी होगा, यानी बिहार का विधान परिषद देश का प्रथम डिजिटल सदन बन गया है, इसे आप याद रखेंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन ट्वेंटी है। क्वेश्चन है कि वाल्मीकि नगर वाल्मीकि नगर के बाद बिहार का दूसरा टाइगर रिजर्व किस जिले में बनाया जा रहा है? तो अभी आपका जो वाल्मीकि टाइगर रिजर्व है पश्चिम चंपारण में, जो आपका पहला बिहार का टाइगर रिजर्व है, और दूसरा आपका टाइगर रिजर्व बिहार में बनने जा रहा है, ये आपका कैमूर में बनने जा रहे हैं। तो याद रखिए ये भी आपका बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो दूसरा टाइगर रिजर्व आपके कैमूर में बनने जा रहे हैं, ऑप्शन डी होगा।
क्वेश्चन ट्वेंटी वन है, क्वेश्चन ट्वेंटी वन है कि पहली बार अंडर वाटर मेट्रो का ट्रायल किस शहर में किया गया। अब देखिए यही क्वेश्चन आपको उसमें बता रहे थे कि एक आपका है अंडर वाटर मेट्रो, तो ये आपका हो जाएगा कोलकाता, एक था आपका यानी वाटर मेट्रो, तब हो जाएगा आपका केरल। तो दोनों में अंतर है, याद रखिए, वाटर मेट्रो हो तो केरल होगा और अंडर वाटर मेट्रो रहे तब आपका हो जाएगा कोलकाता। और यही क्वेश्चन आपका इस बार BPSC के शिक्षक भर्ती पेपर में पूछा गया था, जो आपका वन टू फाइव में पेपर हुआ था उसमें। तो देखिए ये भी क्वेश्चन आपको हम पहले करवा चुके थे और ये डायरेक्ट क्वेश्चन आपका क्लास से आया है, इसीलिए आपको हम कहते हैं कि जो क्वेश्चन हम करवा रहे हैं आपको आंख मूंद कर उसको आप याद कर जाइए, आपके एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन आएगा। आपको करंट अफेयर के लिए फालतू कोई भी आपको बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं है और आपको समय बर्बाद करने की ज़रूरत नहीं है। जितना आपको हम करवा देते हैं उतना आप डेली पढ़ते चले जाइए। हाँ, लेकिन जितना करवाते हैं ये सभी आपको याद रहने चाहिए, ठीक है, तभी आपका हो पाएगा। क्वेश्चन ट्वेंटी टू है, क्वेश्चन करा है कि वीरता पुरस्कार पाने वाले भारतीय वायुसेना की पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? तो ये बनी है दीपिका मिश्रा। ये भी आपका बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, आपका ऑप्शन क्या होगा, बी होगा। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री है, क्वेश्चन है कि किस राज्य ने एक पंचायत एक खेल मैदान योजना शुरू की है? तो ये किया है केरल राज्य सरकार ने। ऑप्शन क्या होगा, बी होगा। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसे आप जरूर याद रखेंगे। क्वेश्चन ट्वेंटी फोर है, क्वेश्चन करा है कि हाल ही में तीसरी, तीसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का शुभारंभ कहाँ हुआ? तो ये हुआ उत्तर प्रदेश में। याद रखिए यानी दो हज़ार तेईस में तीसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स कहाँ हुआ है? तो ये हुआ आपका उत्तर प्रदेश में। ऑप्शन ये होगा। क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव है और ये लास्ट क्वेश्चन है आज का। क्वेश्चन है कि किस देश ने दो हज़ार तीस तक चंद्रमा पर इंसान को भेजने की योजना बना, सॉरी, योजना तैयार की है? तो ये किया है चीन सरकार ने। याद रखिए चीन का यह योजना है कि 2030 तक चंद्रमा पर इंसान को भेजा जाएगा। तो आपका ये था 25 क्वेश्चन। तो आपको हम आज से 5 क्वेश्चन बढ़ा दिए हैं, तो 25 क्वेश्चन ही आपको हम डेली आज के बाद आपको हम करंट अफेयर का करवाएंगे, जो आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होंगे। तो आपको करंट अफेयर के लिए अलग से कोई भी बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आपको हम जितना करंट अफेयर का क्वेश्चन सॉल्व करवाते हैं इसको आप याद करते जाइए, आपके एग्जाम में मानिए यहीं से क्वेश्चन आएगा। क्योंकि आप देख लीजिए कि जो क्वेश्चन का कलेक्शन है ये आपका देख लीजिए, आप ही कहेंगे कि सभी बेस्ट क्वेश्चन है, एक भी फालतू क्वेश्चन नहीं है। तो हम आपको बेस्ट क्वेश्चन लेकर ही आते हैं और आपकी जिससे आपको अलग यानी कोई इधर उधर बुक पढ़ने की ज़रूरत न हो, क्योंकि आपका समय कम है। तो समय कम है तो आपका सब्जेक्ट भी बहुत है, ठीक है, समय कम है लेकिन सब्जेक्ट ज़्यादा है।
तो इसीलिए हम आपको इतने आपको जो सटीक सटीक क्वेश्चन देते हैं जो आपके एग्जाम में आए उसी को हम करवाते हैं, ठीक है, फालतू क्वेश्चन नहीं करवाते हैं। तो आप इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए जिससे आपके आपके सहपाठी और भी उसे पढ़ सके और दूसरे भी इसका फ़ायदा उठा सके। हाँ, यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, ऐसे आपको हम सब्सक्राइब करने नहीं कहते हैं, लेकिन यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो, यदि आपको फ़ायदा करेगा एग्जाम के लिए, तो आप सब्सक्राइब कर देंगे, इससे आपको कोई घाटा नहीं होगा, सिंपल बात है। तो जब भी आपके लिए हम इतना मेहनत करते हैं, तो चलिए हम आगे आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, thank you, धन्यवाद।